इंटरनेशनल रिलेशंस के संदर्भ में एक बात तो बिल्कुल तय है कि ये कभी परमानेंट नहीं होते और ख़ास बात ये कि ये परमानेंट हो भी नहीं सकते। और दूसरी बात ये है कि इतिहास के जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस जितने इंटरेस्टिंगली डेवलप हो रहे हैं, इतने शायद पास्ट में कभी नहीं हुए। और तीसरी बात के बहुत कम लोगों को ये बात समझ में आ रही है कि जाने से पहले प्रेसिडेंट ट्रंप क्या अचीव करना चाहते हैं, उनका गेम प्लान क्या है। India, Israel, Saudi Arabia या फिर बाकी Arab nations जिस स्ट्रेटजी के साथ आज की डेट में ऑपरेट कर रहे हैं, उसमें अगर सबसे ज़्यादा परेशानी हो रही है तो Pakistan को। क्या आपको लगता है कि Pakistan deep trouble में है? अगर आप ध्यान से देखें तो ये बात बिल्कुल सही है कि Pakistan एक प्रॉब्लम में है, उसको समझ नहीं आ रहा कि किस रास्ते की तरफ वो चले। इंडियन नेशनलिस्ट के इस एपिसोड में मैं कर्नल वीरेंद्र कुमार आज यही बात आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले Pakistan को ले लेते हैं। Pakistan के सबसे अच्छे संबंध विगत में Arab nations के साथ थे, खास तौर से सऊदी अरब और यूएई के साथ में, जो कि अपने आप में एक इकोनॉमिक्स पावर है और Pakistan की काफ़ी हेल्प करते हैं फाइनेंशियली एंड अदरवाइज। अभी हालत यह है कि Pakistan दो नावों में सवार है, एक नाव सऊदी अरब की है और दूसरी नाव Turkey की है। इसी संदर्भ में 6 अगस्त 2020 को Pakistan के फॉरेन मिनिस्टर ने एक स्टेटमेंट दिया कि कश्मीर के ऊपर OIC ने जो स्टैंड लिया है उसमें Pakistan अपनी रिलेशनशिप उनके साथ रीथिंक करेगा या फिर रिविजिट करेगा। ये बहुत बड़ी बात थी अपने आप में। उसके एग्जैक्टली एक हफ्ते बाद यूएई ने Israel को रिकॉग्नाइज कर दिया और सबको पता है कि यूएई सऊदी अरब से पूछे बगैर या उनकी कॉन्करेंस के बगैर Israel को रिकॉग्नाइज नहीं कर सकता। और यही सीक्वेंस चलती रही। उसके बाद बहरीन ने रिकॉग्नाइज किया, उसके बाद सूडान ने रिकॉग्नाइज किया। अब Pakistan चूंकि Turkey और मलेशिया के साथ एक पैरेलल संगठन जो कि OIC को चैलेंज कर सके उसको खड़ा करने की फिराक में था, तो Saudi Arabia ने उस पे प्रेशर डाला और जो तीन बिलियन डॉलर का जो लोन था उसको वापस करने को कहा, जबकि उनको मालूम था कि Pakistan इस पोजीशन में नहीं है।
इसी बीच में यूएई ने भी Pakistan के ऊपर प्रेशर डाला और लगभग तीन हजार जॉब्स जो कि यूएई में थे, जो कि पाकिस्तानी कर रहे थे, वहां पर उन्होंने वीसा देने से इनकार कर दिया और वो जॉब उनके हाथ से निकल गए। अब ये मामला थोड़ा सा सीरियस होता जा रहा है क्योंकि Pakistan की इकोनॉमिक ट्रबल्स बढ़ने जा रही है। Pakistan के ऊपर नया दबाव ये आया कि वो Israel को रिकॉग्नाइज करे और ये दबाव सऊदी अरबिया और बाकी Arab nations की तरफ से आया। सऊदी अरब ने, ध्यान देने वाली बात है कि अभी तक Israel को रिकॉग्नाइज नहीं किया, लेकिन as a leader of OIC Saudi Arabia wants that Pakistan should recognize Israel before it does that. और यही अपने आप में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। सीक्रेट मीटिंग्स चल रही हैं, कोशिश जारी है कि किसी तरह इमरान खान और नेतन्याहू के बीच में सीक्रेट मीटिंग हो, क्योंकि इससे पहले सऊदी अरब में एक बहुत सीक्रेट मीटिंग हुई जिसमें USA के secretary of state, prime minister Netanyahu और सऊदी अरबिया के क्राउन प्रिंस ने पार्टिसिपेट किया और साथ में मोसाद के चीफ भी वहां पर थे। तो अभी ऐसा ही सुनने में आ रहा है जानकार सूत्रों से कि Pakistan के ऊपर एक immense pressure है Israel को रिकॉग्नाइज करने का, और ये प्रेशर कहां से आ रहा है? ट्रंप की तरफ से आ रहा है और सऊदी अरबिया की तरफ से आ रहा है। Pakistan में प्रेस, स्पेशली कुछ गिने चुने पत्रकार हैं, उसमें से कामरान खान एक हैं जो दुनिया न्यूज़ के हैं और कुछ और भी शामिल हैं जो इस बात को रिकॉग्नाइज करते हैं कि Israel एक रियलिटी है और अगर उसकी एग्जिस्टेंस को आप रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे तो Pakistan अपने आप में बहुत बड़ा लूजर होने वाला है। इससे पहले 2005 में एक बार Pakistan के फॉरेन मिनिस्टर और Israel के फॉरेन मिनिस्टर के बीच में सीक्रेट मीटिंग जरूर हुई थी, जिसमें आपस में संबंधों को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है इस बात पे डिस्कशन हुआ था। अभी आप देखें Pakistan के पास खोने के लिए क्या है और पाने के लिए क्या है। अगर Pakistan Israel को रिकॉग्नाइज नहीं करता तो अरब देशों के साथ उसके संबंध निश्चित रूप से खराब होने जा रहे हैं और वहां पर India is going to take a big advantage of that. And what people are talking is that India is choking Pakistan in Middle East. इसीलिए कहते हैं कि इंटरनेशनल रिलेशंस में जब तक आपकी स्ट्रेंथ ना हो, आपको गलत कदम तो आप अफोर्ड कर ही नहीं सकते। Pakistan इस हालत में नहीं था कि वो Arab nations के साथ कोई भी डिसएग्रीमेंट कर सके। उसके बावजूद भी उसने मलेशिया और Turkey को साथ लेकर एक पैरेलल OIC या उस तरह का ऑर्गेनाइजेशन खड़े करने की कोशिश की। दूसरी बात, Pakistan ने Turkey को एक अल्टरनेटिव लीडरशिप पोजीशन ऑफर की इस्लामिक नेशंस की, और ये सब चीजें Arab nations को पसंद नहीं हैं। इसीलिए Pakistan Under Pressure है कि पहले वो Israel को रिकॉग्नाइज करे, उसके बाद सऊदी अरबिया उसको रिकॉग्नाइज करे, और ये प्रेशर इमेंसली सऊदी अरब और ट्रंप गवर्नमेंट दोनों की तरफ से आ रहा है। देखिए, एनालाइज करते हैं कि Pakistan के पास क्या है खोने के लिए और क्या पाने के लिए। पाने के लिए तो साफ है कि उसको Arab nations का सपोर्ट मिलेगा, फाइनेंशियल सिचुएशन उसकी इंप्रूव होगी और Israel के साथ संबंध होने से वो India को काउंटर बैलेंस कर सकता है। लेकिन अगर वो रिकॉग्नाइज नहीं करता तो ऑब्वियसली उसके लिए इश्यूज खड़े होने वाले हैं, क्योंकि Turkey या कोई और देश इस पोजीशन में नहीं है कि वो कोई इकोनॉमिक हेल्प Pakistan की कर सके। Israel एक सुपर पावर है मिलिट्री टेक्नोलॉजी में, और वहाँ पर अगर Pakistan India को काउंटर बैलेंस नहीं कर सकता तो वो अपने आप में एक बहुत बड़ा लूजर होने वाला है, क्योंकि India और Israel के जो संबंध हैं, स्पेशली जो डिफेंस रिलेशनशिप है, वो बहुत क्लोज है और वो बेसिकली Pakistan सेंट्रिक हो सकती है, क्योंकि जो भी टेक्नोलॉजी Israel से India को मिलेगी उसका यूज Pakistan के अगेंस्ट में काफी ज्यादा होने वाला है। अगर Pakistan रिकॉग्नाइज करता है तो फिर Turkey एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएटर उसके लिए हो सकता है। वो जो इक्वेशन आज की डेट में बन रही है, ये इक्वेशन टूटेगी। और दूसरी बात, Iran फैक्टर। Iran अपने आप में बहुत बड़ा एडवर्सरी है Israel का भी और सऊदी अरबिया का भी। सऊदी अरब, Israel, USA, ये तीनों आज की डेट में इस बात का एफर्ट कर रहे हैं कि Iran किसी भी तरीके से न्यूक्लियर पावर ना बने। और लेटेस्ट उसमें Iran का जो टॉप न्यूक्लियर साइंटिस्ट है Mohsen Fakhrizadeh, who was conducting Project Amad, इनका एसेसिनेशन Iran के अंदर सस्पेक्टेडली मोसाद द्वारा एग्जीक्यूट किया गया है। Pakistan के लिए एक और बड़ी प्रॉब्लम है अगर वो Israel को रिकॉग्नाइज करता है, वो है फिलिस्तीन की, क्योंकि Israel को रिकॉग्नाइज करने का मतलब है फिलिस्तीन इशू को डाइल्यूट हो जाना। वो जो हाई मोरल पोजीशन फिलिस्तीन के बारे में Pakistan ने ली हुई है वो अपने आप ऑटोमेटिकली चली जाएगी और उसका फायदा कौन लेगा? India. Turkey का दूसरा बड़ा इशू Israel को लेकर यह है कि Turkey जेरूसलम को किसी जमाने में जो ऑटोमन अंपायर का पार्ट था, आज भी Turkey उस पर अपना अधिकार परसीव करता है। 1992 में India ने Israel को रिकॉग्नाइज कर कर ये जो डिप्लोमेटिक गेम था ये अपने फेवर में कर लिया था। अब Pakistan के पास ये मौका है कि वो Israel को रिकॉग्नाइज करके अपनी सिचुएशन थोड़ी इंप्रूव करे, लेकिन एक तरफ कुआँ और एक तरफ खाई। अगर रिकॉग्नाइज करता है तो भी प्रॉब्लम है, अगर रिकॉग्नाइज नहीं करता है तो भी उसके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होने जा रही है। Pakistan का ये मानना है कि अगर Israel के साथ वो अपने संबंध सुधारता है तो Israel उसको एट पार विद India रखे। ऑब्वियसली आज की डेट में India और Israel का जो बिजनेस और डिफेंस रिलेशनशिप है वो कम से कम भी तो seven to eight billion dollars का है। Pakistan इस पोजीशन में नहीं है कि वो Israel को इतना बिजनेस दे सके। सेकेंडली, Israel और India का एक सिविलाइजेशन कनेक्ट है। Israel इस बात को मानता है कि दुनिया में अगर किसी कंट्री ने किसी यहूदी को कोई प्रताड़ना या हैरेसमेंट नहीं किया तो वो सिर्फ एक ही कंट्री है और वो कंट्री India है। इसीलिए ये शायद Israel के लिए पॉसिबल नहीं होगा कि Pakistan को वो India के एट पार रखे। Israel अपनी डिप्लोमेसी को बहुत अच्छी तरह कंडक्ट करता है। उसके कई देशों के साथ जो India के फेवर में नहीं है बड़े अच्छे संबंध हैं। चीन के साथ उसके मिलिट्री टेक्नोलॉजी के अलावा अच्छे खासे बिजनेस रिलेशंस हैं। Turkey के साथ उसके बिजनेस रिलेशंस हैं। आप समझ सकते हैं Turkey आज की डेट में ये नहीं चाहता कि Pakistan उसको रिकॉग्नाइज करे, लेकिन खुद उनके Israel के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी हैं और बिजनेस भी है। अजरबैजान को Turkey और Israel दोनों एक साथ सपोर्ट कर रहे थे। आप देखिए इंटरनेशनल रिलेशंस की डायलेमा को, और डायलेमा देखिए आप इमरान खान की, अगर वो Israel को रिकॉग्नाइज करते हैं तो इंटरनली कितनी बड़ी प्रॉब्लम तालिबान और बाकी ऑर्गेनाइजेशन उनके लिए करने जा रहे हैं। ये रास्ता इमरान खान के लिए बहुत आसान बिल्कुल भी नहीं है और India के लिए ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि वो इमरान की डायलेमा को वॉच करे और अपने एक्शंस प्लान करे। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.